SRIKANTH हिंदी movie समीक्षा। SRIKANTH 2024 में रिलीज होने वाली एक भारतीय हिंदी भाषा की biographical film है, जो SRIKANTH Bolla के जीवन पर आधारित है, जो एक दृष्टिहीन उद्योगपति और Bollant Industries के संस्थापक हैं। Rajkummar Rao द्वारा अभिनीत यह Tushar Hiranandani द्वारा निर्देशित है और इसमें Jyothika, Alaya F और Sharad Kelkar सहकलाकार हैं। इस film की शूटिंग नवंबर 2022 से जनवरी 2023 के बीच भारत और अमेरिका के विभिन्न स्थानों पर दो महीनों में की गई थी। यह film 10 मई 2024 को अक्षय तृतीया के अवसर पर सिनेमाघरों में रिलीज हुई और एक मामूली व्यावसायिक सफलता के रूप में उभरी। हिंदी भाषा की बायोपिक SRIKANTH Bolla की कहानी बताती है, जो एक भारतीय उद्यमी हैं, जिन्होंने Bollant Industries के संस्थापक के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त की, जो 2012 में अकुशल और विकलांग व्यक्तियों को पर्यावरण के अनुकूल उत्पाद बनाने में रोजगार देने के लिए बनाई गई कंपनी है। यह film SRIKANTH के संघर्षों को दर्शाती है, जो तत्कालीन अविभाजित आंध्र प्रदेश, भारत के मछलीपट्टनम के सीतारामपुरम गांव में दृष्टिहीन पैदा हुए थे। film प्रतिकूल परिस्थितियों के बावजूद SRIKANTH की उपलब्धियों को दर्शाती है। जिस दिन उनका जन्म हुआ, पिता की खुशी, जिसने अपने बेटे का नाम क्रिकेटर कृष्णमाचारी SRIKANTH के नाम पर रखा था, दृष्टिहीन नवजात शिशु को देखकर निराशा में बदल जाती है। वह उसे दफनाने के लिए एक गड्ढा खोदता है, लेकिन उसकी मां उसे बचा लेती है। अपनी प्रतिभा के बावजूद उसे स्थानीय स्कूल में बदमाशी भी सहनी पड़ती है। कहानी हैदराबाद में आगे बढ़ती है, जहां वह एक विशेष स्कूल में दाखिला लेता है, जहां वह चमकता है, लेकिन अपने अहंकार के कारण उसे बाहर निकाल दिया जाता है। उसके बाद से उसे उसकी शिक्षिका देविका द्वारा मार्गदर्शन मिलता है, जो उसे संभालती है। अट्ठानवे परसेंट अंक प्राप्त करने के बावजूद विज्ञान विषय का अध्ययन करने के लिए अदालत में मामला दायर करने में उसकी मदद करती है। वह उसे विदेश में आवेदन करने का प्रयास करने के लिए प्रेरित करती है और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान में प्रवेश से वंचित होने के बाद वह मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में पहले अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिहीन छात्र के रूप में चयनित होता है। एमआईटी में उसे दो छात्रों का समर्थन मिलता है जो उसके सपनों को पूरा करने में उसकी मदद करते हैं। कॉलेज के दिनों में सोशल मीडिया के जरिए उसकी मुलाकात स्वाति से होती है, जो उस पर मोहित हो जाती है। ग्रेजुएशन के बाद स्वाति, जो अब उसकी गर्लफ्रेंड है, उसे भारत लौटकर अपने सपनों को साकार करने के लिए प्रेरित करती है।
फिर से उसका गुरु उसे एक कंप्यूटर संस्थान शुरू करने में मदद करता है, जो असफल हो जाता है। बाद में वह अपने बिजनेस पार्टनर रवि मंथा के साथ Bollant Industries नामक एक व्यवसाय शुरू करने का फैसला करता है, जहां वह ज्यादातर विकलांगों को नौकरी देता है। अपने पार्टनर के साथ कुछ गलतफहमियों के बाद Srikanth आखिरकार अपने गुरु के निरंतर मार्गदर्शन से अपनी उम्मीद के मुताबिक सफलता हासिल करने में सक्षम होता है।